हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो के अंदर हम Organometallic Compounds के बारे में स्टडी करने वाले हैं। बहुत ही अच्छा छोटा सा टॉपिक है ये Organometallic Compounds। अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं, जो Organometallic वर्ड है वो दो से मिलके बना है, ऑर्गेनो प्लस मेटेलिक, यानी एक तो मेटल होना चाहिए कोई, या फिर मेटल टाइप कुछ ना कुछ एलिमेंट होना चाहिए, दूसरा ऑर्गेनिक। और ऑर्गेनिक क्या होता है, जो कार्बन से स्टार्ट होता हो, ठीक है, जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन प्रेजेंट हो। तो इस टाइप के जो कंपाउंड कॉम्बिनेशन से बनेंगे उन्हें हम क्या कहेंगे, Organometallic compound. Simply you can say कि Organometallic compound वो कंपाउंड होते हैं which contain, which contain at least one metal carbon bond. ऐसे कंपाउंड जिनके पास कम से कम एक मेटल कार्बन बॉन्ड जरूर प्रेजेंट हो, इसके अलावा कितने भी हो सकते हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे, Organometallic compound. लेकिन इस बात का ध्यान रहे, जो मेटल है वो कार्बन के, मेटल और कार्बन के बीच में बॉन्ड हो, मेटल और कार्बोनिल के बीच में ना हो। अगर सीओ प्रेजेंट है तो ये फिर अलग कैटेगरी हो जाती है कंपाउंड्स की। हम इसे, अ, Organometallic Compounds के नाम से नहीं जानते, जानते फिर इसे मे-, अ, कार्बोनिल्स के नाम से जानते हैं, मेटल कार्बोनिल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो हम इसके बारे में अभी बात नहीं कर रहे हैं, हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे इस बारे में। सिर्फ हम Organometallic compound के बारे में बात कर रहे हैं, जिसमें क्या कंपलसरी होता है कि कम से कम एक मेटल कार्बन बॉन्ड जरूर हो, इसके अलावा फालतू कितने भी हो सकते हैं। जो Organometallic compound है जब ये बनेगा तो किस, या तो बॉन्ड बनना चाहिए मेटल और कार्बन के बीच में, या फिर जो मेटलॉइड्स होते हैं, मेटलॉइड समझते हो ना आप, ऐसे एलिमेंट जो बॉर्डर लाइन एलिमेंट होते हैं जो मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टी को शो करते हैं, तो उन्हें भी हम इंक्लूड कर लेते हैं। जैसे ये सारे के सारे मेटलॉइड होते हैं, इनके और कार्बन के बीच में अगर बॉन्ड बन रहा है तो भी हम उन्हें Organometallic कह सकते हैं। इन दोनों ही कैटेगरी को किस नाम से जाना जा सकता है, Organometallic compound के नाम से। अब देखिए इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम यहाँ पे। आपने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का नाम सुना होगा, ग्रिग्नार्ड, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, ठीक है। क्या फॉर्मूला होता है इसका, आर एम जी एक्स। तो यहाँ पे मेटल तो कौन सी हो गई, मैग्नीशियम, और आर क्या है यहाँ पे, आर हो सकता है, सी एच थ्री हो सकता है, सी टू एच फाइव हो सकता है। इस तरीके से कोई भी ग्रुप हम एल्काइल ग्रुप जो है उसे अटैच करवा सकते हैं। तो ये किस टाइप का कंपाउंड हो गया, Organometallic compound हो गया। मान लो हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, अगर आर को मैं कंसिडर करूँ सी एच थ्री तो C H three M G और एक्स की जगह ले लिया मैंने बी आर, तो ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है, लेकिन ये Organometallic compound के अंदर भी कंसिडर किया जाता है। इसी तरीके से C two H five Z N C two H five di ethyl zinc जो है इसे भी किस में कंसिडर कर सकते हैं हम, Organometallic compound के अंदर, क्योंकि जिंक तो मेटल हो गई और इसने किसके साथ बॉन्ड बना रखा है, इधर भी कार्बन के साथ और इधर भी कार्बन के साथ बॉन्ड बनाया हुआ है। तो हमने क्या कहा था कि अगर मेटल और कार्बन के बीच में बॉन्ड बनता है तो हमेशा उसे किस नाम से जाना जाएगा, organometallic कंपाउंड के नाम से। तो यहाँ पे बन गया organometallic कंपाउंड। अब बात करेंगे हम इसके क्लासिफिकेशन के बारे में। तो क्लासीफाई जब organometallic कंपाउंड को करेंगे तो ये दो टाइप से होगा, सिग्मा बॉन्डेड organometallic कंपाउंड और दूसरे कौन से रहेंगे, pi bonded organometallic, organometallic compounds. ठीक है, दो हैं, सिग्मा बॉन्डेड और पाई बॉन्डेड, दोनों organometallic कंपाउंड। अभी यहाँ पे नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ सिग्मा बॉन्ड बनेगा और इन कंपाउंड्स के अंदर पाई बॉन्ड बनना है। तो जैसे सिग्मा बॉन्डेड जो organometallic कंपाउंड होते हैं ये कौन से बनाएँगे, मेनली ये शो होते हैं एस और पी ब्लॉक एलिमेंट। एस और पी ब्लॉक एलिमेंट जो होते हैं वो कोवलेंट बॉन्ड बनाएँगे और उनमें मेटल और कार्बन के बीच में कैसा बॉन्ड बनेगा, हमेशा सिग्मा बॉन्ड बनेगा। ठीक है, तो इसलिए उन कंपाउंड्स को हम क्या कहेंगे, sigma bonded organometallic compounds. Clear. For example अभी जैसे आपने लिखा है, मैं दोबारा से बता देती हूँ, जैसे आर एम जी एक्स है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो है, इसके अंदर जो बॉन्ड बनता है वो कैसा रहता है, सिग्मा टाइप का। ठीक, और अभी हमने बात की थी C two H five Z N C two H five, तो उसके अंदर भी कैसा बॉन्ड बनता है, सिग्मा बॉन्ड बनता है। इसके अलावा और भी कंपाउंड होते हैं जैसे S I C H three whole four, तो इसके अंदर भी किस टाइप के बॉन्ड बनते हैं, सारे के सारे सिग्मा बॉन्ड बनते हैं। जैसे अगर खोल के आप बनाओगे तो ये इस तरीके से बनेगा। स्ट्रक्चर आप चाहें तो डायरेक्ट फॉर्मूला लिख दें या फिर खोल के अगर आती है बनानी तो आप बना के दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर जो बॉन्ड बनेंगे वो सारे के सारे किस नेचर के होंगे, सिग्मा नेचर के होंगे। ओके, तो ये सिग्मा बॉन्डेड organometallic कंपाउंड्स होते हैं, किसके अंदर फाइंड आउट होंगे, एस और पी ब्लॉक एलिमेंट ही बनाएँगे, उनके मेटल एलिमेंट जो होते हैं उनके और कार्बन के बीच में बॉन्ड फॉर्मेड होगा यहाँ पे। अब बात करते हैं पाई बॉन्डेड organometallic compounds की। अब जो पाई बॉन्डेड organometallic कंपाउंड है इनके अंदर पाई बॉन्ड बनना है, तो इनके अंदर मेनली जो डी ब्लॉक एलिमेंट होते हैं उनका यूज़ किया जाता है। क्यों? क्योंकि उनके पास वेकेंट या आप कह सकते हो एम्प्टी डी ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है जो बहुत ही इजीली बॉन्ड बना सकता है। इसके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्पल है वो मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, K P T C L three eta two C two H four, ये कॉम्प्लेक्स है हमारा। इसे जाना जाता है जीजस सॉल्ट के नाम से। किस नाम से जाना जाता है? जीजस सॉल्ट के नाम से। ये कंपाउंड जब आप बनाएँगे तो ये किस तरीके से बनेगा? देखिए यहाँ पे ये मेटल है और इसका, इसने तीन बॉन्ड तो बना रखे हैं क्लोरीन के साथ में। अब क्लोरीन है, ये कार्बन तो है नहीं, लेकिन एक बॉन्ड जो है यहाँ पे वो किसके साथ बना हुआ है? सी टू एच फोर के साथ में। और ये जो चीज़ है ना, हमने स्टार्टिंग के अंदर कहा था कि कम से कम एक जो बॉन्ड है वो इन बिटवीन मेटल और कार्बन होना चाहिए, और अगर एक भी बॉन्ड बन जाता है तो वो Organometallic Compound के अंदर कंसिडर किए जाएँगे। तो इसी रीजन की वजह से यहाँ पे ये जो कंपाउंड है ये Organometallic के अंदर कंसिडर किया जाएगा। कैसे बना सकते हैं? C L C L C L, तीन अटैच हो गए, फोर्थ बचा हुआ है। और सी टू एच फोर को मैं खोल के अगर लिखूंगी तो इसी तरीके से लिखूंगी ना, C H two double bond C H two, ऐसे ही लिखा जाएगा। तो यहाँ पे इन बिटवीन इस तरीके से दिखाया जाता है, किसी भी कार्बन के साथ बॉन्ड को अटैच नहीं करवा रही, इनफैक्ट जो डबल बॉन्ड है उसके पास ले जाके दिखाया आपको। ऐसा किस रीजन की वजह से किया है? ताकि आपको पता चले कि यहाँ पर जो ये ईटा वर्ड है, ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है, ये ग्रीक लैंग्वेज का वर्ड है, सिंबल ये रहेगा और पढ़ा क्या जाता है? ईटा। क्या पढ़ा जाता है? ईटा पढ़ा जाता है, ग्रीक लेटर है ये। ओके, तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। यहाँ पर ईटा की पावर जितनी भी होगी उतने ही इलेक्ट्रॉन, उतने ही, या फिर आप ये कह सकते हो बॉन्ड जो है वो इन्वॉल्व रहते हैं, इलेक्ट्रॉन्स इन्वॉल्व रहते हैं बॉन्डिंग के अंदर जो आपके Organometallic Compound है। तो यहाँ पर देखो हमने कहा था कि पाई बॉन्डेड Organometallic Compound है, तो यहाँ पे पाई बॉन्ड बन रहा है ना, एक सिग्मा रहता है दूसरा पाई रहता है, तो पाई बॉन्डेड Organometallic Compound हो गया है अब ये। तो जितने भी ईटा की पावर रहती है उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो, अ, जो, जो भी हम कंपाउंड पढ़ रहे हैं उसके अंदर अपनी इन्वॉल्वमेंट शो करते हैं। और एग्जांपल देख लेते हैं इसका एक। देखिए यहाँ पे एक कंपाउंड बना रही हूँ मैं, साइक्लिक है ये, और इस पे मैंने यहाँ नेगेटिव चार्ज दिखाया हुआ है। सेम टू सेम मैं बना रही हूँ एक नीचे की साइड, पेंटागनल जो रिंग है वो बनाई है, और मल्टीपल अगर सर्कल लगाया हुआ है इसका मतलब जो डीलोकलाइजेशन है सिंगल और डबल बॉन्ड का वो इसके अंदर प्रेजेंट रहेगा। और बीच के अंदर प्रेजेंट है आयरन एफ ई, और ये इन दोनों के साथ अटैच है। अगर मैं सेंटर तक लेके जा रही हूँ इसे, इसका मतलब है जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं वो सारे के सारे इसके साथ कॉन्जुगेशन के अंदर हैं। और ये किस तरीके से प्रेजेंट रहता है, एक जो रिंग है आपकी फाइव मेंबर वो ऐसे प्रेजेंट है, बीच में यहाँ पे आयरन प्रेजेंट है और उसके ऊपर जो दूसरी है वो इस तरीके से प्रेजेंट है। तो अगर आप देखें तो ये सैंडविच टाइप कंपाउंड बन जाता है। इस वजह से इन्हें किस नाम से भी जाना जाता है, सैंडविच compounds. Sandwich खाए हैं ना, बहुत अच्छे लगते होंगे, तो ये सैंडविच कंपाउंड्स के नाम से भी जाना जाता है। एक्चुअल में इस कंपाउंड का नाम क्या है? इसका नाम है फेरोसीन। और कैसे लिखेंगे आप इसे? F E eta raise to power five C five H five. Okay, अब यहाँ पर सी फाइव एच फाइव लिखा हुआ है एक, लेकिन हमने टोटल यूज़ कितने किए हैं यहाँ पे? एक तो यहाँ यूज़ कर रखा है, एक यहाँ यूज़ कर रखा है, यानी टोटल टेन इलेक्ट्रॉन्स यूज़ किए हैं। एक जो कॉन्जुगेटेड सिस्टम है वो हमें फाइव इलेक्ट्रॉन दे रहा है और दूसरा कितना दे रहा है? फाइव, तो फाइव फाइव टोटल टेन इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं यहाँ पे। तो फेरोसिन को इस तरीके से आप दिखा सकते हैं। और देख लीजिए एक कंपाउंड इसका। अब यहाँ पे मैं सिक्स मेंबर रिंग ले रही हूँ, देखने में तो ये बेंजीन जैसा लग रहा है, है ना, एक्चुअल में ये बेंजीन ही है। दो रिंग ले ली और बीच में मैंने यहाँ पे मेटल ली है क्रोमियम, और यहाँ सेंटर से ही अटैच करवा रही हूँ। इसका मतलब आप क्या लिखेंगे, इसे ईटा सिक्स लिखेंगे। कितने नंबर ऑफ बॉन्ड है यहाँ पे? सिक्स, तो सिक्स ही लिखना पड़ेगा हमें, सी सिक्स एच सिक्स। और किस चीज़ का कंपाउंड है ये? क्रोमियम का, तो ऐसे लिखना पड़ेगा। नाम है इसका डाईबेंजीन क्रोमियम, डाईबेंजीन क्रोमियम, और इसे भी सैंडविच कंपाउंड के नाम से जाना जाएगा। यानी कॉमनली कह रहे हैं सैंडविच कंपाउंड तो क्योंकि ये सेम है बिल्कुल एक तरीके से, जो सैंडविच होता है उसके जैसे दिखाई देते हैं, एक लेयर अपर एक डाउनवर्ड, और बीच के अंदर जो भी मटेरियल है मेटल होती है वो प्रेजेंट रहती है। ठीक है, इसे ईटा बोलते हैं। जितने भी इसकी पावर रहेगी इसका मतलब है उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, या फिर आप कह सकते हो कि जो कंपाउंड हम लेके चल रहे हैं, जैसे देखिए यहाँ पे फाइव मेंबर था तो हमने ईटा फाइव यूज़ किया, यहाँ पे सिक्स मेंबर है तो ईटा सिक्स यूज़ कर रहे हैं। और अगर सेकंड तरीके से देखें, वैसे यही ज़्यादा सफिशियंट है, आप इसी तरीके से मेमोराइज़ करें इसे। और सी सिक्स एच सिक्स लिखने का मतलब है कि यहाँ पे बेंजीन लिया हुआ है, ये सिर्फ रिप्रेजेंट किया है हमने, लेकिन ये कितनी बार यूज़ किए हैं? दो यूज़ कर रखे, एक रिंग यहाँ पे प्रेजेंट है, एक यहाँ पे प्रेजेंट है, तो एक अगर छः इलेक्ट्रॉन दे रही है तो दो कितने दे देगी? ट्वेल्व, है ना। तो ये भी अब देखिए यहाँ पे पाई इलेक्ट्रॉन इन्वॉल्व है, तो इसी वजह से हम इसे क्या कह रहे हैं, पाई बॉन्डेड Organometallic Compunds के नाम से जाना जाता है। ये कुछ एक एग्जाम्पल थे जो इम्पोर्टेंट हैं आपके आ, मतलब कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी और वैसे भी पता होना चाहिए, तो आप इसे अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लें।